नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों, किसी ने बहुत अच्छी बात कही है, दुनिया में सबसे बड़ी गलती होती है अपनी गलती को टालते हुए चले जाना। अगर आपसे कोई चीज़ नहीं बनती है, आप उसे कल पर छोड़ते हैं और वही कल एक दिन आपको ऐसे आंसू रुलाता है जिस दिन आपके आंसू पोंछने वाला भी नहीं होता है। वही चीज़ होती है विद्यार्थी जीवन में, आने वाले क्वेश्चंस को ये सोचकर टाल दिया जाता है कि हम इसको लास्ट डे पढ़ेंगे तो हमें ज़्यादा याद रहेगा, जबकि आप रिवीजन करेंगे तब आपको ज़्यादा याद रहेगा। तो दोस्तों, मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 150 भौतिक विज्ञान के क्वेश्चंस। कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस इस वीडियो की खासियत रहेगी। आप ये वीडियो अंत तक जुड़े रहकर देखिए और चेक करिए कि भौतिक विज्ञान के क्या ये क्वेश्चंस आपसे बनते हैं, नहीं बनते हैं तो सीख लीजिए, बनते हैं तो रिवीजन कर लीजिए। दोनों ही श्रेणी में आपका ही फायदा है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। डेसिबल किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो डेसिबल वातावरण में ध्वनि मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। एम्पियर क्या मापने की इकाई है? तो एम्पियर करंट मापने की इकाई है। ये वो भौतिक विज्ञान के बेसिक क्वेश्चंस हैं जो हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं और ये आपको आना ही चाहिए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यंग प्रत्यास्था गुणांक का एसआई मात्रक क्या है? तो न्यूटन प्रति वर्ग मीटर यंग प्रत्यास्था गुणांक का एसआई मात्रक है। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? तो मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति 1971 में लागू की गई। खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में व्यक्त करते हैं? तो खाद्य ऊर्जा को हम कैलोरी में व्यक्त करते हैं। विद्युत मात्रा की इकाई क्या है? तो एम्पियर विद्युत मात्रा की इकाई है। एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? तो एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई डायोप्टर है। कैंडला किसका मात्रक है? तो ज्योति तीव्रता का मात्रक है कैंडला। जूल किसकी इकाई है? तो ऊर्जा की इकाई है जूल। ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो ज्योति फ्लक्स का मात्रक है ल्यूमेन। क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? तो क्यूरी रेडियो एक्टिव धर्मता का नाम है। क्यूरी रेडियो एक्टिव धर्मता की इकाई का नाम है। दाब का मात्रक क्या है? पास्कल दाब का मात्रक है। कार्य का मात्रक क्या है? तो कार्य का मात्रक जूल है। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। जड़त्व का माप क्या है? तो द्रव्यमान जड़त्व की माप कहलाएगी। एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? तो एंगस्ट्रॉम से तरंग दैर्ध्य मापा जाता है। किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर आकर्षित होती हैं? तो ब्रह्मगुप्त ने न्यूटन से पहले ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं सूर्य से, माफ करिएगा, सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर आकर्षित होती हैं। यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाएं तो घड़ी में क्या हो जाएगा? तो घड़ी जो है चंद्रमा पर वातावरण ना होने के कारण, पेंडुलम नहीं चलने के कारण सुस्त हो जाएगी। प्रकाश वोल्टेज सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने में किसका उत्पादन होता है? तो प्रकाश ऊर्जा का रूपांतरण हो जाता है। सौर ऊर्जा का रूपांतरण जो है प्रकाशीय ऊर्जा में कर लेते हैं। प्रकाश वोल्टीय सेल के उपयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने से किसका उत्पादन होता है? तो प्रकाशीय ऊर्जा का उत्पादन होता है, इलेक्ट्रिक का उत्पादन होता है, जिससे आप किसी भी प्रकार की ऊर्जा का प्रयोग कर सकते हैं। हम रबर के गद्दे वाली सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है। ऐसे पदार्थ में क्या पाया जाता है? तो ऐसे पदार्थ में स्थितिज ऊर्जा पाई जाती है। उत्प्लावकता से संबंधित वैज्ञानिक कौन थे? तो उत्प्लावकता अर्थात तैरने के नियम देने वाले वैज्ञानिक जो हैं आर्किमिडीज जी थे। द्रव में आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस पदार्थ द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा किस पर निर्भर करती है? तो द्रव में आंशिक या पूर्णतः डूबे हुए प्राप्त उछाल की मात्रा ठोस द्वारा हटाए गए द्रव की मात्रा पर निर्भर करती है। जल पृष्ठ पर लोहे के टुकड़े के ना तैरने का कारण क्या है? तो लोहे द्वारा विस्थापित जल का भार लोहे के भार से कम होता है, इसीलिए लोहे का टुकड़ा जल पर तैरता नहीं है। वेग, संवेग और कोणीय वेग कैसी राशि हैं? तो वेग, संवेग, कोणीय वेग ये सभी सदिश राशियां हैं। ऊर्जा एक अदिश राशि है। बल किसका गुणनफल है? तो द्रव्यमान और त्वरण। F बराबर ma एक फॉर्मूला भी होता है, F बराबर ma, द्रव्यमान और मास एंड एक्सेलरेशन का मल्टीप्लिकेशन होता है फोर्स द्रव्यमान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब कोई व्यक्ति चंद्रमा पर उतरता है तो उसके शरीर में उपस्थित भार घट जाता है, परंतु मात्रा अपरिवर्तित रहती है। चंद्रमा का भार, चंद्रमा और पृथ्वी के बीच में जो है 1/6 के द्रव्यमान का असर देखा जाता है। किसी पिंड के उस गुणधर्म को क्या कहेंगे जिसमें वह सीधी रेखा में या विराम की एक समान गति की स्थिति में किसी परिवर्तन का विरोध करता है? तो वह कहलाता है जड़त्व, इनर्शिया। न्यूटन के पहले नियम को क्या कहते हैं? तो न्यूटन के पहले नियम को जड़त्व का नियम कहते हैं। पारसेक किसकी इकाई है? तो पारसेक दूरी की इकाई है। वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण क्या है? तो वायुमंडल में बादल अपने घनत्व के कारण तैरते हैं। समुद्र में तैरते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? 1/10 भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है। जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो थोड़ा ऊपर की ओर उठ जाती है। पानी का घनत्व अधिकतम कब होता है? 4 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है। वस्तु की मात्रा बदलने पर क्या अपरिवर्तित रहेगा? तो वस्तु की मात्रा बदलने पर घनत्व जो है अपरिवर्तित रहेगा। तैराक को नदी के मुकाबले समुद्र में पानी में तैरना आसान लगता है, कारण क्या है? तो समुद्री पानी का घनत्व साधारण पानी से ज़्यादा होता है, इसीलिए तैराक को समुद्र में तैरना आसान लगता है। यदि पृथ्वी का द्रव्यमान वही रहे, त्रिज्या 1% कम हो जाए, तब पृथ्वी के तल पर जी का मान क्या हो जाएगा? तो पृथ्वी के तल पर जी का मान 2% बढ़ जाएगा। बर्नौली प्रमेय किस पर आधारित है? तो बर्नौली प्रमेय ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, इस परिघटना का कारण क्या है? तो लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, यह पृष्ठ तनाव के कारण हो पाता है।
ब्लॉटिंग पेपर के द्वारा स्याही को सोखने के लिए कौन सी क्रिया होती है? तो केशिकीय अभिक्रिया के द्वारा ब्लॉटिंग पेपर के द्वारा स्याही सोख ली जाती है। यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी के मान पर क्या असर पड़ेगा? तो यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो जी का मान बढ़ता है। एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्र तल पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है, कारण क्या है? तो चंद्रमा के तल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी की तल की तुलना में अति अल्प होता है, इसीलिए चंद्रमा पर व्यक्ति अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है। जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या चेंजेस होते हैं? तो उसका भार तो बदल जाता है लेकिन द्रव्यमान नहीं बदलता है। किसी लिफ्ट में बैठे हुए एक व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? तो किसी भी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो तब अधिक मालूम पड़ता है। लिफ्ट का आविष्कार किसने किया था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। 20 किलोग्राम वजन को जमीन के ऊपर 1 मीटर की ऊंचाई पर पकड़ के रखने के लिए कितना कार्य लगेगा? तो 0 जूल इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। एक व्यक्ति एक दीवार को धक्का देता है पर उसे विस्थापित करने में असफल रहता है, तो वह क्या कार्य करता है? तो वह कोई भी कार्य नहीं करता। पहाड़ी पर चढ़ता एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है, कारण क्या है? तो शक्ति संरक्षण के लिए पहाड़ी पर चढ़ता हुआ व्यक्ति अपने चलते समय आगे की ओर झुक जाता है। पीसा की ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी नहीं गिरती है, कारण क्या है? तो इसके गुरुत्व से जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा आधार से होकर जाती है, इसीलिए पीसा की ऐतिहासिक मीनार तिरछी होते हुए भी गिरती नहीं है। एक ऊंची इमारत से एक गेंद 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के एक समान त्वरण के साथ गिराई जाती है। 3 सेकंड के बाद उसका वेग क्या होगा? तो 9.8 में 3 का मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, 29.4 मीटर प्रति सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। एक वस्तु का द्रव्यमान 100 किलोग्राम है, गुरुत्व जनित जी 10 मीटर प्रति सेकंड है। अगर चंद्रमा पर गुरुत्व जनित त्वरण 6 है तो चंद्रमा पर वस्तु का द्रव्यमान कितना होगा? तो चंद्रमा पर भी अगर 6 है, चंद्रमा पर 1/6 है, तो ये त्वरण जो है, ये द्रव्यमान, हाँ तो द्रव्यमान आपका 100 किलोग्राम ही रहेगा। एक वस्तु का द्रव्यमान जो है 100 किलोग्राम है, चंद्रमा पर गुरुत्व जनित त्वरण G6 1/6 है, माफ करिएगा यहाँ पर 1/6 यानी कि आपका मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा 100 का 1/6 से, तो यहाँ पर 100 नहीं आएगा, 6 मल्टीप्लाई 1/6 आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शक्ति का ऐसा ही मात्रक क्या है? तो किलोग्राम मीटर स्क्वायर, किलोग्राम प्रति मीटर स्क्वायर सेकंड क्यूब शक्ति का ऐसा ही मात्रक है, इसके बराबर है, सॉरी। भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार कैसा होता है? तो भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार वही रहेगा। एक केश नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है, इसका कारण क्या है? तो एक केश नली में तरल जल की अपेक्षा अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है क्योंकि तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा अधिक होता है। गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किया था।
ऊर्जा संरक्षण का मतलब क्या है? तो ऊर्जा का ना ही सृजन हो सकता है ना ही विनाश हो सकता है, ऊर्जा संरक्षण का मतलब है। 1 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर दाब किसके बराबर है? तो 0.1 बार के बराबर है 1 किलोग्राम प्रति सेकंड स्क्वायर दाब। क्यूसेक से क्या मापा जाता है? तो क्यूसेक से जल का बहाव मापा जाता है। किसी पिंड का भार कितना होता है? तो किसी पिंड का भार ध्रुवों पर अधिकतम और केंद्र पर न्यूनतम होता है। एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट कहाँ जा रही हो? तो त्वरण के साथ जब नीचे जा रही हो तब वास्तविक भार कम होता है, प्रतीत होता है। कौन सी ऊंचाई उपग्रहों के लिए, कौन सी ऊंचाई भूस्थिर उपग्रहों की है? तो पृथ्वी से 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर भूस्थिर उपग्रह स्थापित किए जाते हैं। महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश से थे? तो महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज ग्रीस देश से संबंधित थे। पानी की बूंदों का तेलीय पृष्ठ पर ना चिपकने का कारण क्या है? आसंजन बल का कारण पानी की बूंदों का तेलीय पृष्ठ पर ना चिपकने का कारण है। तुल्यकारी उपग्रह घूमता है पृथ्वी के इर्द गिर्द, तो तुल्यकारी उपग्रह पृथ्वी के इर्द गिर्द पश्चिम से पूर्व की ओर घूमता है। पहिए में बाल बेयरिंग का काम क्या है? तो स्थैतिक घर्षण को गतिज घर्षण में बदलना पहिए में बाल बेयरिंग का मुख्य कार्य है। जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान 9 डिग्री से गिरकर 3 डिग्री करा दिया जाए? तो आयतन पहले घटेगा बाद में बढ़ेगा, ये चेंजेस होंगे। एक झील में तैरने वाली इस्पात की नाव के लिए नाव द्वारा विस्थापित पानी का भार कितना है? तो नाव के उस भाग के बराबर है जो झील में पानी की सतह से नीचे है। किसी कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन से नियम लागू होंगे? तो उसमें गति का पहला नियम लागू होगा। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, कारण क्या है? तो सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना घर्षण के कारण ही पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बर्फ पर कम घर्षण होता है। लोलक का आवर्तकाल टाइम पीरियड कितना होता है, कैसा होता है? तो टाइम पीरियड जो है उसकी लंबाई पर, लेंथ पर डिपेंड करता है किसी भी पेंडुलम का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं, कारण क्या है? तो पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाती है जिससे दोलन करने में समय बढ़ जाता है, इसीलिए पेंडुलम वाली घड़ी गर्मी में सुस्त हो जाती है। किसी सरल लोलक की लंबाई 4% बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल कितना बढ़ जाएगा? तो किसी सरल लोलक की लंबाई 4% बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल 2% बढ़ जाएगा। यदि पेंडुलम की लंबाई 4 गुनी कर दी जाए तो पेंडुलम के झूलने का समय का क्या चेंजेस होगा? तो 2 गुना हो जाएगा पेंडुलम के झूलने का समय। पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समयावधि कैसी हो जाएगी? तो बढ़ जाएगी, क्योंकि वहां पर वातावरण ना होने के कारण पेंडुलम में फ्रिक्शन नहीं होगा और पेंडुलम फ्रीली मूव करता रहेगा और घड़ी का टाइम जो है बढ़ जाएगा, समय नहीं लगेगा, मतलब सुस्त हो जाएगी, एक प्रकार से कहेंगे सुस्त हो जाएगा। एक कण का द्रव्यमान m तथा संवेग p है तो इसकी गतिज ऊर्जा कितनी होगी? तो p²/2 बराबर p² / 2 into m गतिज ऊर्जा होगी।
एक भू उपग्रह अपने कक्ष में निरंतर गति करता है, यह अपकेंद्र बल के प्रभाव से होता है, जो उसे किससे प्राप्त होता है? तो यह अपकेंद्र बल पृथ्वी द्वारा उपग्रह पर लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल से प्राप्त होता है। घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा कौन सी ऊर्जा होती है? तो घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा होती है। कक्षा में अंतरिक्षयान में भारहीनता की अनुभूति का कारण क्या है? तो कक्षा में अंतरिक्षयान में भारहीनता की अनुभूति का कारण कक्षा में त्वरण बाहरी गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण के बराबर हो जाता है, इसीलिए भारहीनता महसूस होती है। न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया से संबंधित बल हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे होते हैं। प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। यह न्यूटन की गति का विषयक तृतीय नियम है। जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम से संभव है? तो तृतीय नियम से संभव है। दलदल में फंसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है, कारण क्या है? तो क्षेत्रफल अधिक होने से दाब कम हो जाता है, जिससे व्यक्ति धंसता नहीं है, इसीलिए दलदल में फंसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है। बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, कारण क्या है? तो दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है, इसीलिए टुकड़े आपस में दबाने पर चिपक जाते हैं। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है? तो 1/6 भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है। किसी पिंड के द्रव्यमान तथा भार में अंतर से क्या होता है? किसी पिंड के द्रव्यमान तथा भार में अंतर होता है क्यों? तो द्रव्यमान स्थिर रहता है परंतु भार परिवर्तनीय होता है, इसीलिए। किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक उस पर कोई बाह्य बल सक्रिय ना हो। यह किसका कथन है? तो यह न्यूटन का गति का तीसरा नियम है, माफ करिएगा पहला नियम है, जड़त्व का नियम पहला नियम। कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव्य का ना तो सृजन किया जा सकता है और ना ही विनाश? तो ऊर्जा संरक्षण का नियम ये बताता है कि द्रव्य का ना ही सृजन किया जा सकता है और ना ही विनाश किया जा सकता है। ऑटोमोबाइल में प्रयुक्त द्रव चलित ब्रेक में किसका प्रयोग करते हैं? तो पास्कल के नियम से हाइड्रोलिक ब्रेक वगैरह काम करते हैं। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? तो पदार्थ के वेग और संवेग के अनुपात से द्रव्यमान प्राप्त होता है, राइट आंसर हो जाएगा। शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तुओं का समान त्वरण होता है, ठीक है। दो वेक्टर जिनका मान अलग अलग हो उनका परिणाम कभी शून्य नहीं हो सकता है। रेल की पटरियां अपने कर्व्स पर किस कारण से झुकी हुई होती हैं? तो रेलगाड़ी के भार को क्षैतिज घटक से आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्राप्त किया जा सके, इसीलिए वो अपने वक्रों पर झुकी हुई होती हैं। साइकिल चलाने वाला मोड़ लेते समय क्यों झुकता है? ताकि वह गुरुत्व के आधार के अंदर बना रहे और उसे गिरने से बचाएगा यह गुरुत्व। कोई भी साइकिल सवार किसी मोड़ पर घूमता है तो वह अंदर की ओर झुक जाता है। क्रीम सेपरेटर से दूध से वसा को किस कारण से अलग किया जाता है? तो अपकेंद्रीय बल काम करता है इसमें। सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण कैसे होता है? तो नाभिकीय संलयन के द्वारा ये निर्माण होता है। सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है तो नाभिकीय संलयन से सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है।
पानी के एक गिलास में बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघल जाएगी तो अंदर का स्तर क्या होगा? तो उतना ही रहेगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा पिघलने के बाद। पानी से भरी डॉट लगी बोतल जमने पर टूट जाती है, कारण क्या है? तो जमने पर जल का आयतन बढ़ता है, इसीलिए बोतल टूट जाती है। लैंप की बत्ती में तेल चढ़ता है तो कैपिलरी क्रिया के कारण लैंप की बत्ती में तेल चढ़ता है। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। जल जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव घट जाता है। आर्किमिडीज का नियम किससे संबंधित है? तो प्लवन के नियम से संबंधित है आर्किमिडीज का नियम। तेल जल के तल पर फैल जाता है, कारण क्या है? तो तेल का पृष्ठ तनाव जल से कम होता है, इसीलिए फैल जाता है। द्रव की बूंद आकृति गोलाकार होने का कारण क्या है? तो पृष्ठ तनाव गोलाकार होने का कारण है। वर्षा की बूंदें गोलाकार तो सतही तनाव या पृष्ठ तनाव के कारण होती हैं। एक द्रव बूंद की प्रकृति गोलाकार लेने के लिए पृष्ठ तनाव ही इसमें भी इफेक्ट करेगा। स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर मर जाते हैं या कम हो जाते हैं, कारण क्या है? तो लार्वा सांस लेने में बाधित होता है, इसीलिए ऐसा होता है। पानी से निकालने पर सेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं तो पृष्ठ तनाव का कारण है, पृष्ठ तनाव का कारण होगा। स्थिर गति से जा रही खुली कार में बैठा व्यक्ति या बालक एक गेंद हवा में सीधे ऊपर फेंकता है, गेंद कहाँ गिरेगी? तो गेंद उसके हाथ में ही गिरेगी। जेट इंजन किस सिद्धांत पर काम करता है? तो रेखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। दूध से मक्खन निकाल लेने पर दूध का घनत्व घट जाता है। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो उसका भार घट जाता है। जब एक चल वस्तु की गति दोगुनी कर दी जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाती है। अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में सीधे खड़े नहीं रह सकते, क्यों? क्योंकि वहां पर गुरुत्वाकर्षण नहीं होता है। संवातक कमरे के छत पे, मतलब एग्जॉस्ट जो है कमरे के छत पर लगाए जाते, कारण क्या है? तो गर्म हवा उठकर ऊपर की ओर जाती है और एग्जॉस्ट में से निकल के बाहर चली जाती है, इसीलिए संवातक कमरे की छत पर लगाए जाते हैं। हवाई जहाज में फाउंटेन पेन स्याही से बाहर निकल जाता है, कारण क्या है? तो ऊंचाई बढ़ने से वायुदाब में कमी आ जाती है, जिससे फाउंटेन पेन से स्याही बाहर निकल जाती है हवाई जहाज में। धक्का सा मतलब जो मोटरसाइकिल्स या कार वगैरह में शॉकअप लगे रहते हैं वो स्टील के बनाए जाते हैं, कारण क्या है? तो उसकी प्रत्यास्था अधिक होती है, इसीलिए। चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, कारण क्या है? तो यह सूर्य से प्रकाश पाता है, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, इसके लिए सही उत्तर हो जाएगा। एक हॉर्स पावर HP का कितने वाट के बराबर होता है? तो 746 वाट के बराबर होता है एक हॉर्स पावर। एक कार की गति 36 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसे मीटर प्रति सेकंड में कैसे व्यक्त करेंगे? तो 10 मीटर प्रति सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। 36 को 5/18 से भाग दे दीजिए, आंसर आ जाएगा। तूफान की भविष्यवाणी की जाती है जब वायुमंडलीय दाब में क्या हो जाएगा? तो सहसा कमी आ जाए वायुमंडलीय दाब मापी में, तब तूफान के आने की भविष्यवाणी होती है।
अंडा मृदु जल में डूब जाता है किंतु नमक के घोल में तैरता रहता है, कारण क्या है? तो नमक के घोल का घनत्व अंडे के घनत्व से अधिक होता है, इसीलिए तैरता रहता है। किसी व्यक्ति को मुक्त रूप से घूर्णन कर रहे घूर्णी मंच पर अपनी कोणीय चाल कम करने के लिए क्या करना चाहिए? तो उसे हाथ बाहर की तरफ निकालकर फैला लेना चाहिए। 54 किलोमीटर प्रति घंटे का वेग का मान क्या हो जाएगा? तो इसको भी चेंज कर सकते हैं। स्वचालित कलाई घड़ियों में ऊर्जा किससे मिलती है? तो जो नॉर्मल हम हाथ में कलाई घड़ियाँ पहनते हैं, बैटरी से इसमें ऊर्जा मिलती है। जब कुएं से पानी की बाल्टी ऊपर की ओर खींचते हैं तो हमें महसूस होता है कि पानी से बाहर आने पर बाल्टी जो है भारी हो जाती है। भारहीनता गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति में होती है। एक नदी में चलता हुआ जहाज कैसा हो जाता है? तो नदी में चलता हुआ जहाज जब समुद्र में जाता है तो उसका स्तर थोड़ा सा ऊपर हो जाता है। लोहे की कील पारे में तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है, कारण क्या है? तो लोहे का घनत्व तो पानी से अधिकता होता है इसीलिए, और पारे से कम होता है, इसीलिए ये घटना होती है। जब एक ठोस पिंड को पानी में डुबोया जाता है तो उसके भार में कमी होती है। यह कमी कितनी होती है? तो विस्थापित पानी के बराबर ये कमी होती है। बर्फ पानी पर तैरती है परंतु अल्कोहल में डूब जाती है, कारण क्या है? तो बर्फ पानी से हल्की होती है तथा अल्कोहल से भारी होती है, इसलिए होता है। चलती हुई बस में जब अचानक ब्रेक लगता है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं। इसको किसके द्वारा समझाया जा सकता है? तो यह न्यूटन का पहला नियम कहलाएगा, जड़त्व का नियम। रॉकेट की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका का कारण क्या है? तो विश्राम के जड़त्व के कारण ऐसा हो पाता है। क्रिकेट का खिलाड़ी तेजी से आती हुई बॉल को पकड़ने के लिए अपने हाथ को पीछे खींचता है, क्यों? तो बॉल विश्राम की स्थिति में आ जाती है, ऐसा करने से उसको चोट नहीं लगती है। प्रेशर कुकर में खाना पक जाता है जल्दी, कारण क्या है? तो पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है, इसीलिए प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है। वायु दाब मापी की रेटिंग अचानक गिरना किस बात का संकेतक होती है? तो तूफानी मौसम का होना वायु दाब मापी की रेटिंग का अचानक गिरना ये बतलाता है। हाइड्रोजन से भरा हुआ पॉलीथीन का गुब्बारा पृथ्वी के तल से छोड़ा जाता है, वायुमंडल की ऊंचाई पर जाने पर क्या होगा? तो उसके माप में वृद्धि हो जाएगी, गुब्बारा फूट जाएगा। एक धावक लंबी छलांग लगाने से पहले कुछ दूरी तक दौड़ता है, तो क्यों? तो छलांग लगाते समय उसके शरीर की गतिज जड़ता उसको ज़्यादा दूरी तय करने में मदद करेगी, इसीलिए छलांग लगाने से पहले थोड़ी देर दौड़ता है वो। भिन्न भिन्न द्रव्यमान के दो पत्थरों को एक भवन से शिखर से एक साथ गिराया जाए तो क्या होगा? दोनों पत्थर जमीन पर एक साथ पहुंचेंगे। श्यानता की इकाई क्या है? तो श्यानता की इकाई पॉइज है। प्रकाश का रंग निर्धारित कैसे होता है? तो प्रकाश का रंग तरंग दैर्ध्य से निर्धारित होता है। पानी में हवा का बुलबुला वैसे ही काम करता है जैसे अवतल लेंस काम करता है। हम पृथ्वी के पृष्ठ पर सूर्य का प्रकाश जो प्राप्त करते हैं, ये प्रकाश किस प्रकार की किरणपुंज है? तो ये समांतर किरणपुंज है। माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति कैसी रहती है? तो वैसी ही रहती है। प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है जिन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें फोटॉन कहते हैं। प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? तो प्रकाश तरंग एक अनुप्रस्थ तरंग है।
प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? हाइगेंस के द्वारा प्रकाश तरंग सिद्धांत दिया गया। आवर्तक दूरबीन में क्या होता है? अपवर्तक दूरबीन में असमान फोकस दूरी के दो उत्तल लेंस होते हैं। आकाश में नीला रंग प्रकट होने के साथ संबंधित प्रकाश की परिघटना क्या है? तो प्रकीर्णन इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो क्या होता है? तो आवृत्ति समान बनी रहती है। तो दोस्तों ये थे 150 क्वेश्चंस जो मैंने अभी आपके लिए कराए। क्वेश्चंस में, वीडियो में जो क्वेश्चंस हैं ये लास्ट ईयर पूछे गए एग्जाम्स के क्वेश्चन हैं, तो आप रिवाइज करिए। कोविड-19 के चलते आप सभी घर में हैं, घर में जितना ज़्यादा रिवीजन कर सकते हैं करिए। वीडियो को स्पीड में इसलिए मैं बनाता हूं कि कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस आपके हो जाएंगे। रिवीजन जब भी आपका मन हो करने का, 20 मिनट का वीडियो है, एक बार फिर से देख लिया, 2-3 बार देख के सारे क्वेश्चंस याद कर लिए, आपका ही फ़ायदा है। किसी भी प्रकार की कोई जानकारी अगर आप हमसे पूछना चाहते हैं आप हमें कमेंट करिए। लाइव क्लास लेना चाहते हैं तो हमें कमेंट करिए। कोई और टॉपिक आपको पढ़ना है, कोई वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट करिए। हमारे पास 2500 से ज़्यादा वीडियो हैं अलग अलग टॉपिक के। अगर आप किसी भी प्रकार का टॉपिक चाहते हैं जनरल अवेयरनेस, साइंस और करंट अफेयर्स से रिलेटेड, आप हमें कमेंट करिए, हम आपके कमेंट पर मैसेज से लिंक शेयर कर देंगे। घर पर बैठे बैठे रिवीजन सबसे बढ़िया चीज़ है। आने वाले एग्जाम की सबसे अच्छी तैयारी है रिवीजन, रिवीजन, रिवीजन। जितना ज़्यादा रिवाइज करेंगे उतना ज़्यादा चांसेस हैं कम गलतियाँ के। तो जो भी वीडियो चाहिए आप कमेंट करके बताइए, लाइव क्लास पढ़ना है कमेंट करके बताइए। सब कुछ फ्री है, सारी चीज़ें फ्री है, यूज़ करिए जितना यूज़ कर सकते हैं। आपके लिए हम सब तैयार हैं, बशर्ते आपको जॉब लगानी है कैसे भी करके। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा सब्सक्राइब करने के साथ साथ, जब बेल आइकन आप ऑन करें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिले। चैनल पर तीन टाइम में तीन वीडियो अपलोड होते हैं। तीन टाइम कौन कौन से हैं? एक सुबह 6 बजे, एक सुबह 10 बजे और एक शाम को 7 बजे। इस टाइम पर फिक्स है, वीडियो अपलोड होते ही हैं। आप रोज़ इस समय पर चैनल पर आकर अलग अलग टॉपिक के वीडियो देख सकते हैं। पर डे 500 प्लस क्वेश्चंस हम आपको प्रोवाइड करा देते हैं, एमसी क्वेश्चंस और वन लाइनर फॉर्मेट में। जैसे अभी वन लाइनर दिया, सुबह इससे पहले एमसीक्यू दिया था, then उससे पहले वन लाइनर दिया था, ऐसे करके 500 plus question per day complete कराते हैं। तो अगर एक दिन के 500 करते हो तो 21 दिन में आप कितने कर लोगे आप खुद सोच लो। तो चैनल से ज़रूर जुड़िएगा, लाइव क्लास पढ़ने के लिए कमेंट करिए, जो भी जानकारी चाहते हैं कमेंट करिए, हम आपको रिप्लाई करेंगे। वीडियो को शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, सिर्फ आप तक वीडियो नहीं रहना चाहिए, वीडियो आपसे भी ज़्यादा जाना चाहिए। इनफैक्ट आपके मम्मी पापा भैया दीदी जो भी हैं सबको पढ़ने के लिए बोलिए। पढ़ाई कभी भी किसी भी उम्र में ऐसा नहीं है कि पढ़ता जब व्यक्ति की नौकरी लगी तो पढ़ नहीं सकता, पढ़ सकता है। आप शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, उनको भी एक बार दो बार तीन बार शेयर करेंगे तो उनको भी आदत लग जाएगी पढ़ने की। एक दूसरे के साथ डिस्कस करते हुए क्वेश्चंस कंप्लीट कर सकते हैं। घर में बैठे बैठे फ़ायदा यही है। तो जो भी आपका एक्सपीरियंस रहा ज़रूर शेयर करें। हम आपके कमेंट्स का वेट करते हैं कि हमारे व्यूअर्स क्या क्या कमेंट करते हैं, थोड़ा सा हमें पता चले। और अगर वीडियो में किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो भी आप कमेंट करें, हम आपका डाउट क्लियर करेंगे भरसक जितना भी हो सकेगा जल्दी से जल्दी। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। Thank you so much. आप सभी का दिन शुभ हो।